हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आज हम इस वीडियो में एक ओल्ड बीरिंग के नंबर को कैसे कैलकुलेड करते हैं वो देखेंगे अक्सर इंडस्ट्री में ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है कि जब भी कोई मशीन या फिर कोई पंप को डिस्मेंटल करते हैं उ आज हम इस वीडियो में ओल्ड बीरिंग का नंबर कैसे कैलकुलेड करते हैं वो देखेंगे अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर जूरूर करें और चैनल को जूरूर सब्सक्राइब करें तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले हम ओल्ड बीरिंग के डिमेंशन लेंगे इसका ओडी, आईडी और थिकनस सबसे पहले हम इसका ओडी चेक करेंगे इसका ओडी है 62 mm अब हम इसका आईडी चेक करेंगे इसका आईडी है 25 mm अभी हम इसकी थिकनस चेक करेंगे इसकी थिकनस है 17 mm अभी हम इसको लिख लेते हैं नीचे ओडी है इसका 62 mm आईडी 25 mm और इसकी थिकनस है 17 mm इसको निकालने के तीन तरीके हैं अभी मैं तीनों तरीकों से इसको आपको निकाल के दिखाऊंगा तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम अपने फोन के प्ले स्टोर को ओपन करेंगे प्ले स्टोर में हमने लिखना है बीरिंग साइज कैलकुलेटर और सर्च करना है तो कुछ एप्स ओपन हो जाएंगी इन में से हमको एंटी एन, बॉल एंड रोलर बीरिंग आप को डाउनलोड करना है ये एप मेरे पास पहले से डाउनलोड है तो मैं इसको ओपन करूँगा ओपन करने के बाद सर्च पे क्लिक करना है इसके बाद सर्च बाए नमबर लिखा है नमबर की जगां पे हमने डिमेंशन करना है तो यहां पे हमने बीरिंग की डिमेंशन को फिल करना है ID है 25 mm, OD 62 mm और Thickness S की 17 mm इसके बाद हमने सर्च पे क्लिक करना है तो ये Bearing का नंबर आ गया है 3605 ये Deep Group Ball Bearing है आप इसकी Dimension देख सकते हैं ID 25 mm, OD 62 mm और Thickness S की 17 mm तो अभी हम इसको Second Way से Find Out करके देखेंगे अभी हम फिर Google को Open करेंगे यहां पे हमने लिखना है Bearing OD 62 mm, ID 25 mm और Thickness 17 mm और इसको सर्च करेंगे तो पहले ही नंबर पे Bearing का नंबर मिल गया है Deep Group Ball Bearing 3605 2Z C3 2Z का मतलब होता है कि Bearing के दोनों तरफ Shield लगी होती है Metal की और C3 इसकी Clearance को Indicate करता है अभी हम Third Way से इसको Find Out करके देखेंगे अभी फिर Google सर्च पे जाना है और लिखना है Bearing Size PDF फाइल यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी PDF फाइल ओपन हो गई है इनमें से हमको एक PDF फाइल को डाउनलोड करना है और अपने फोन में ओपन करना है PDF फाइल में आपको Bearing नंबर और उनकी Dimension मिल जाती है इन फ्यूचर अगर आपको कभी भी Bearing नंबर या फिर उसकी Dimension को Find Out करना हो तो आप इस फाइल को Open करें और इसमें ढूंड सकते हैं कि आप किस नंबर का Bearing को ढूंड रहे हैं और उसकी क्या Dimension है इसमें आपको इंटरनेट की भी जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि ये फाइल आपके Phone Memory में Save रहती है तो ये तीन वे थे Old Bearing के नंबर को Calculate करने के अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको Like और Share जरूर करें Thanks for watching this video